नमस्कार आज की कहानी है गिर्गिट और इस पार्ट का मैं आज आपको सारंस बता रही हूँ इस कहानी में रूस के महान लिखक ने एक ऐसी घटना का वर्नन किया है जब रूस में जार की उपाधी थारक राजाओं के शाशन में वहां की सासन व्यवस्थत चापलूसों के भ भरोसे पर चल रहा था वहां पर हालात इतने खराब थे कि वहां के अधिकारी कानून के या आम आदमी की ऐसी शिकायत पर भी सही फैसला नहीं कर पाते थे जिसमें दोशी कोई आदमी नहीं बलकि कोई खतरनाक कुट्ता ही हो पुलिस इंस्पेक्टर ओचु में लाओ दू इसम छरबेरियां की एक टोकरी को लेकर की चोराहे से गुजर रहा था यानि की बेरों की टोकरी उसने भर कर रखी थी साथ में तो अचानक उसके कानों में कुछ सोर सुनाई पड़ता है ओचिर मेलाओ मुडा और भीड की और चल पड़ा उसने देखा कि एक कुट्ता तीन टांग को पकड़ लिया था और वहे आदमी अपना दाया हाथ उपर हवा में उठा कर खड़ा था और वहाँ पर मौजूद लोगों को अपनी खून से लत्पत अंगली को दिखा रहा था उचु मेलोव ने उस आदमी को पहचान लिया वहे क्यूकरीन नाम का सुनार था सुनार यानी सोनय का काम करने वाला उस भीड के बीचों बीच अपनी अगली टंगों को फिलाए हुए नुकिले मुह वाला और पीठ पर फैले हुए पीले दाग वाला सफीद रंका बार्जोई नामक प्रजाति का कुत्ता उपर से नीचे तक कांप रहा था और अपराधी की तरह नजर आ रहा था जब उससे पूछा गया तो आदमी ने बताया कि वह तो चुपचाप अपने रस्ते पर चल रहा था इतने में अचानक इस कम अकल कुत्ते ने बिना किसी कारण के उसकी अंगुली को काट लिया क्यूकरिन की बात सुनकर ओचे मुलाओ कुत्ते के बारे में पूछता है कि वह कुत्ता है किसका और वह इस मामले को छोड़ेगा नहीं और उस कम अकल इंसान को इतना जुर्माना लगाएगा कि उसको पता चल जाएगा कि कुत्तों और जानवरों को इस तरह कहीं भी फालत खुला छोड़ देने का क्या रिजल्ट हो सकता है तो वह अपने सिपाही से पता लगाने के रिए कहता है वह पिला किसका है और इसकी पूरी रिपोर्ट त्यार करके बिना देरी कि एक कुत्ते को मार देने के बात कह देता है इतने में से भीड में से कोई कहता है कि लगता ह ये कुत्त जनरल जिगालाव का है ये सुनकर ओचे मलाव हडबढ़ा जाता है क्योंकि उसने कुत्ते को मरवाने का आदेश दे दिया था वह क्यूकरीन की तरफ मुड़ता है और उससे कहने लगता है कि उसको ये बात समझ नहीं आ रही है कि आखिर इस कुत्ते ने उसे काट क कैसे लिया ये उसकी अंगली तक आखिर पहुचा कैसे ओचे मलाव क्यूकरीन को ही कोस्तेवे कहता है कि जरूर उसकी अंगली में कील इत्यादी लग गई होगी और उसने अचानक ही सोच लिया होगा कि चोट का पूरा इलजम कुत्ते पर डाल दिया जाए तकि उस कुत्ते है उसी ही कहता है कि उसे एक दम पक्का विश्वस है कि वह कुत्ता जनरल साहब नहीं है तब ला फिर के बोले है और कहता है कि इस कुछते ने उसे काटा है तो एक बात ही कुछते हैं का इसी तरह का एक कुछता उनके आंगन ने देखा था अब ओच्य मुलाव जानता था बहुत बार अपनी राए को बदल चुका कि उसकly को जनरल अम साहिब के पास ले जाया जायर और उना जिसे पूछा जाये कि क्या उたउन का है या नहीं जब उसके कुष्टे के बारे में कोई भी ठीक से नहीं बता पा रहा था तब उच्छे मुलाव को जनरल साब के घर में खाना बनाने वाला दिखाई देता है और वह उसको बुलाता है और उससे पता करने की कोशिश करता है पर बावर्ची मना करते वे कहता है कि उसने पूरी जिन्दगी में इस तरह के कुट्टे को जनरल साब के घर में कभी भी नहीं देखा है य पर बावर्ची प्रोखोर कहता है कि यह कुता जनरल साहब का नहीं है परंतु यह है उनके भाई का है अब ओचमराओ को पता चला कि जनरल का भाई आया है तो ओचमराओ बावर्ची से कहता है कि थोड़ा सोच कर देखो जनरल के भाई साहब जनरल साहब से मिलने आये हैं और यह इतना भी नहीं जानता और यह कुट्टा उनका है यह जानकर बहुत खुशी हुई ले जाए इसे यह तो बहुत ही सून्दर कुट्टा है प्रोखर कुट्टे को सम्हाल कर काट कुदम से बाहर चला जाता है और भीर क्यूकरिन की हालत पर हसने लगती है और को डराते हुए कहता है कि वह उससे बाद में निपटेगा और अपने लंबे चोगे को शरीर पर डालता हुआ बाजार के उस चुरहे को पार करता हुआ अपने रास्ते पर निकल जाता है बार-बार अपनी बाद से पलटने और बड़े अधिकारियों के कुटे तक की सिफारिश करने के कारण इस पाठ का नाम क्या रखा गया गिरगिट रखा गया क्योंकि गिरगिट की क्या आदत होती है कि वो बार-बार अपना रंग बदलता है और यही कारण है कि जो लोग रंग बदलते हैं अपनी बात से पलटते हैं उन्हें हम आम भाशा म में गिर्गेट कहा देते हैं ऐसी शाशन व्यवस्था के लिए ही कवी तुलसीदास ने भी ये कहा था कि समरत को नहीं दोश गुसाई अथ्वा समरत्वान लोगों को कोई भी दोश नहीं दिया जाता है समरत्वान यानि जिनके पास धना अधिक हो सामरत्थे हो पैसे खर्च का सारांस है अगर आपको सारांस अच्छा लगा हो और आपके इसमें कोई भी सुझाओं हो तो आप मुझे कमेंट सेक्षिन में जरूर बताना और साथी चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए साथी बेल बटन पेस्ट भी कीजिए जिससे सारे नोटिफिकेशन आपको मिल ज कर दो करता है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो